देश के पंद्रहवें राष्ट्रपति के लिए चुनाव हो चुका है। हर राज्य के विधानसभाओं तथा दोनों सदनों में राष्ट्रपति चुनाव के लिए वोटिंग भी हो गई है। वोटिंग के बाद प्रधानमंत्री सहित देश के कई नेताओं ने तो वोटिंग के बाद अपने फोटो को सोशल मीडिया पर अपलोड भी कर दिया है। आज वोटिंग हो गई और 24 जुलाई को देश को मिल जाएगा अपना पंद्रहवां राष्ट्रपति। इसी बीच उपराष्ट्रपति के लिए चुनाव की तैयारियां भी जोरों पर हैं। भारतीय जनता पार्टी ने राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन की ओर से पश्चिम बंगाल के राज्यपाल जगदीप धनखड़ को अपना उम्मीदवार बनाया है, तो वहीं विपक्ष की ओर से माइग्रेंट अल्वा की उम्मीदवारी तय की गई है। लेकिन विशेषज्ञों की माने तो राजग समर्थित जगदीप धनखड़ का उपराष्ट्रपति बनना लगभग तय है। अब हम आपको बताते हैं कि कौन है जगदीप धनखड़, जो अब बनने जा रहे हैं देश का चौदहवां उपराष्ट्रपति। हम आपको बताएंगे पूरी कहानी इस रिपोर्ट में। अब नमस्कार, आप देख रहे हैं जनता जंक्शन, आपके साथ मैं हूं नीलांबर पाठक और कैमरे के पीछे खड़े हैं विशाल। देश के भावी उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ राजस्थान के झुंझुनू जिले के रहने वाले हैं। उनके गांव का नाम किठना है, जहां उनका जन्म 18 मई 1951 को हुआ था। धनखड़ की शुरुआती पढ़ाई झुंझुनू जिले के ही अपने गांव किठना से हुई है। कक्षा एक से पांच तक पढ़ाई करने के बाद उन्होंने अपने मेहनत के बलबूते छात्रवृत्ति हासिल की और चित्तौड़गढ़ के सैनिक स्कूल में पढ़ने चले गए। स्कूली शिक्षा पूरा हो जाने के बाद धनखड़ ने जयपुर के प्रतिष्ठित महाराजा कॉलेज से बीएससी ऑनर्स की डिग्री हासिल की। इसके बाद उन्होंने राजस्थान विश्वविद्यालय से ही कानून की पढ़ाई की। स्कूल से लेकर कॉलेज तक जगदीप धनखड़ पढ़ाई में हमेशा अव्वल रहे। साल उन्नीस में धनखड़ ने राजस्थान बार काउंसिल की सदस्यता ली और प्रैक्टिस करने लगे। वे 27 मार्च 1990 को वरिष्ठ वकील बने, जिसके बाद वे सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस करने लगे। वे उन्नीस सौ सत्तासी में राजस्थान हाई कोर्ट के बार एसोसिएशन के अध्यक्ष पद के लिए चुने गए। बात यदि जगदीप धनखड़ के राजनीतिक सफर की शुरुआत की करें तो उन्होंने साल उन्नीस में जनता दल से अपने राजनीतिक यात्रा की शुरुआत की। उसी वर्ष में भाजपा के समर्थन से जनता दल के टिकट पर झुंझुनू से लोकसभा चुनाव लड़े और पहली बार झुंझुनू से सांसद चुने गए। आपको बता दें कि जगदीप धनखड़ केंद्र में मंत्री भी रहे। जनता दल के विभाजन के बाद पूर्व प्रधानमंत्री देवगौड़ा के खेमे में चले गए। धनखड़ का राजनीतिक सफर काफी विवादों से भरा रहा। बाद में जनता दल से टिकट न मिलने के बाद वे कांग्रेस में चले गए। उन्होंने अजमेर से कांग्रेस के टिकट पर लोकसभा चुनाव लड़ा, लेकिन वे चुनाव हार गए। साल उन्नीस से अंठानवे के बीच वे अजमेर के किशनगढ़ विधानसभा से विधानसभा सदस्य भी रहे। साल 2003 में जगदीप धनखड़ भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गए। विधानसभा और लोकसभा में सदस्य रहते हुए जगदीप धनखड़ कई समितियों के सदस्य भी रहे और विभिन्न पदों पर अपनी सेवाएं दी। साल 2019 में केंद्र सरकार की ओर से उन्हें पश्चिम बंगाल का राज्यपाल नियुक्त किया, जिसके बाद वे लगातार चर्चा में बने रहे। कुछ लोगों का तो कहना है कि साल 2019 से 22 तक राज्यपाल रहते हुए जगदीप धनखड़ ने जितनी सुर्खियां बिटोरी हैं, उतना तो उन्होंने अपने पूरे राजनीतिक जीवन में नहीं बिटोरा है। राज्यपाल के तौर पर शपथ लेने के बाद उनका ममता बनर्जी की सरकार से लगातार टकराव सामने आते रहे हैं। शुरू में तो राज्यपाल और सरकार के बीच तलखियां इशारों इशारों में देखी जाती थीं, लेकिन वक्त के साथ यह लड़ाई सार्वजनिक हो गई। ममता बनर्जी ने तो जगदीप धनखड़ को राज्यपाल पद से हटाने की मांग तक कर दिया था। नौबत यहां तक आ गई कि पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने जगदीप धनखड़ को Twitter पर ब्लॉक कर दिया था। उन्होंने अपने बयान में यह आरोप लगाया था कि राजभवन का प्रयोग अब भारतीय जनता पार्टी के कार्यालय के तौर पर किया जाने लगा है। यही वजह है कि जगदीप धनखड़ के उपराष्ट्रपति के नाम के ऐलान होने के बाद भी तृणमूल कांग्रेस ने अपने समर्थन के पत्ते अभी तक नहीं खोले हैं, जबकि जगदीप धनखड़ पश्चिम बंगाल के राज्यपाल के तौर पर अपनी सेवाएं दे चुके हैं। कैसी लगी आपको यह हमारी रिपोर्ट, कमेंट करके जरूर बताएं। यदि आप इस वीडियो को Facebook पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और पेज को फॉलो कर लें, और यदि YouTube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।